Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Navratan Pulao. यह pulao बहुत Tasty बनता है और इसे हम किसी भी ओकेजन पर बना सकते हैं। तो देखते हैं इसके लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने यहाँ पे एक गाजर ली है जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है, या कहें तो मोटे पीसेस में काट लिया है। अब मैंने 100 ग्राम Paneer लिया है जिसको मैंने एक इंच के क्यूब्स में काट लिया है। या होममेड Paneer है जिसकी Recipe मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। अब मैंने 10 से 12 गोभी के टुकड़े लिए हैं जिनको मैंने बारीक काट लिया है। अब मैंने दो कच्चे आलू लिए हैं जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है, या कहें तो मोटे पीसेस में काट लिया है। एक चौथाई कप मैंने दूध लिया है जिसमें मैंने 10 से 12 केसर के धागे डाल दिए हैं। एक चौथाई कप मटर ली है। मैं यहाँ पे फ्रोजन मटर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल मटर को बॉईल कर सकते हैं। अब एक चौथाई कप मैंने यहाँ पे Beans ली है जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। 10 से 12 काजू, किशमिश और मैंने बादाम लिए हैं। एक नींबू का रस लिया है। तो देखते हैं कैसे बनाना है। मैंने यहाँ पे 2 कप चावल लिए थे जिसको मैंने आधा घंटे के लिए सोक कर लिया था। अब मैंने खड़े मसाले लिए हैं जिसमें मैंने 2 तेज़ पत्ता, 10 से 12 काली मिर्च, एक जावित्री, 3 हरी इलायची, 2 सूखी लाल मिर्च, 4 से 5 लौंग और 2 दालचीनी स्टिक ली है। अब हम पहले चावल बनाएंगे जिसके लिए मैंने एक भगोने में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें सोक किए हुए चावल डाल देंगे और चावल को हम 90% तक कुक कर लेंगे। हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे हमारा चावल खिले हुए बनेंगे। चावल अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे एक छलनी में छान लेंगे जिससे चावल का वेजिटेबल्स ली थी हम उन्हें फ्राई कर लेंगे। जिसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। हम इसमें कच्चे आलू डाल देंगे और इन्हें हम डीप फ्राई कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इन सब्जियों को शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। आलू अच्छे से फ्राई हो गए, हम इन्हें निकाल लेंगे और इस तरीके से हम सारी वेजिटेबल्स फ्राई कर लेंगे। अब मैं गोभी डाल दूंगी। गोभी अच्छे से फ्राई हो गई है, इसको हम निकाल लेंगे। इसके बाद हम Paneer डाल देंगे। मैं ये सारी सब्जियां एक छलनी में निकाल रही हूँ जिससे इन सब्जियों में जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो नीचे निकल जाएगा और हमारा pulao ज़्यादा ऑयली नहीं बनेगा। अब हम गाजर डालेंगे और गाजर को भी हम फ्राई कर लेंगे।
सब्जियाँ अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन्हें, अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है। घी अब इस टाइम हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमने सारी सब्जियों को फ्राई किया है। इसके अंदर हम सारे खड़े मसाले डाल देंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे। इन मसालों को हम जब तक भुनेंगे जब तक मसाले में से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें कटे हुए बादाम डालेंगे। बादाम भी अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें काजू डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें अखरोट भी डाल सकते हैं या आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, पर मैं आज इसमें अखरोट नहीं डाल रही हूँ। मैं सिर्फ इसमें बादाम, काजू और किशमिश का यूज़ कर रही हूँ। जब काजू भी अच्छे से भुन जाएंगे तो हम इसके अंदर किशमिश डाल देंगे और इन्हें हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें कटी हुई Beans डाल देंगे और मटर डालेंगे और इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। मैंने यहाँ पे Taste के अनुसार नमक डाला है। मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ढककर पकने देंगे, जिससे जो हमारी मटर और Beans हैं वो अच्छे से पक जाएं। तीन मिनट हो चुकी है, हमारी मटर और Beans अच्छे से पक चुके हैं। इन्हें हम मिला लेंगे और इसमें हम कुक किए हुए चावल डालेंगे। चावल ऑलरेडी कुक है। अब हम इसमें फ्राई की हुई वेजी डाल देंगे और जो हमने केसर वाला दूध बनाया था, हम केसर वाला दूध इसके अंदर डाल देंगे। नींबू का रस डालेंगे और धनिया पत्ती डाल देंगे और इन्हें हम जेंटली हाथों से मिक्स कर लेंगे, जिससे जो हमारा pulao है वो खिला हुआ बनेगा और हमारे चावल ब्रेक भी नहीं होंगे। बहुत जल्दी बन जाता है, थोड़ा सा प्रिपरेशन पहले से हो तो ये झटपट बनने वाली Recipe है। अगर आप किसी मेहमान के सामने ये बनाएंगे तो सबको बहुत डिलीशियस लगेगा। एक एक चावल का रेशा हमारा खिल रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ कितना डिलीशियस हमारा ये Navratan Pulao बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप pulao बनाइए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको मेरी Recipe कैसी लगती है। और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिए, साथ के साथ बेल आइकन भी दबाना ना भूलिए, जिससे मेरी Recipe की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you for watching.